तो क्या आप उनको स्वीकार करेंगे?
हाँ स्वीकार करेंगे दोनों बच्चा के देखते हुए उनको वेलकम है। अगर मेरा न्यूज़ देख रहे हैं तो वो वेलकम है वो आ जाए उनके लिए ट्वेंटी फोर आवर जो है से दरवाज़ा खुला हुआ है।
ज़्यादा कुछ तो नहीं कहूँगा, वक्त की किल्लत है इसलिए। सरिता जी, मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी दया है, शर्म है, तो ना अपने पति के लिए, ना कम से कम अपने दो बच्चे के लिए ज़रूर आ जाइए। और इनका इतना बड़ा दिल है कि ये अभी भी कह रहे हैं कि अगर आप आ जाती हैं तो आपका दिल खोल कर इस घर में फिर से। Jyoti maurya और आलोक मौर्य की कहानी तो आपने खूब सुनी होगी। अब सुनिए बिहार की एक ऐसी कहानी जहां पति ने अपनी पत्नी को पढ़ाया लिखाया, उसके बाद पत्नी जब शिक्षिका बन गई तो अपने प्रेमी के संग फरार हो गई। इस मासूम बच्चे को आप देख लीजिए, कैसी माँ होगी वो जो एक ऐसे मासूम बच्चों के लिए, मासूम बच्चे को छोड़कर एक प्रेमी के साथ फरार हो गई। माँ तो वो होती है जो अपने बच्चों के लिए सब कुछ कुर्बान कर देती है, लेकिन शर्म आनी चाहिए इसी माँ को जब माँ अपने बच्चों को छोड़कर किसी तीसरे व्यक्ति के साथ फरार हो जाती है। चंदन रजक जी, ये बताइए आप पहले, कब शादी हुई थी आपकी?
मेरा शादी 2010 में हुई थी।
2010 में जब आपकी शादी हुई तो उस वक्त आपकी पत्नी कहाँ तक पढ़ी लिखी थी?
ओनली मैट्रिक पास थी।
उस वक्त सिर्फ वो मैट्रिक पास थी।
जी।
आपने उन्हें पढ़ाया?
जी मैंने उनको इंटर करवाया टी, teacher ट्रेनिंग डीएलएड करवाया ग्रेजुएशन करवाया कंप्यूटर करवाया और जो है से उनको जनरल कंपटीशन की तैयारी हम भी की और उनको भी करवाया।
हम्म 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 हम्म।
दोनों आदमी साथ साथ किए।
आप भी कर रहे थे जनरल कमीशन की तैयारी।
जी जी।
आप आप क्या करते हैं अभी?
हम अभी डीएलएड कर, कर कर चुका हूँ अभी अभी पढ़ाई भी करता हूँ और एक छोटा सा स्कूल चला रहा हूँ।
हम्म। स्कूल आप प्राइवेट स्कूल चलाते हैं और आपकी पत्नी का सरकारी जॉब हो गया।
जी। जी 2022 में तेईस फरवरी 2022 को उनको नौकरी हुई।
तेईस फरवरी 2022 में उनका नौकरी हो गया।
जी। जी।
उसके बाद कभी ऐसा लगा कि आप दोनों के रिश्ते में जो है कुछ टकराव चल रहा हो?
नहीं नौकरी तक तो ऐसा कोई बात नहीं था। उसके बाद जो है से उनका जो है से बिहेवियर चेंज होते गया।
हम्म।
उसके बाद वो उसके बाद जो है साफ़ है दुर्गा पूजा से वो ये है।
जो व्यक्ति थे जिनके साथ वो गई हैं, वो व्यक्ति क्या करते थे?
वो वही स्कूल के प्रधानाध्यापक हैं।
अच्छा, वो इस, उस, उस, उसी स्कूल के वो प्रधानाध्यापक थे,
जी जी है अभी।
अभी हैं वर्तमान में।
जी जी।
तो अभी तो वो स्कूल में होंगे नहीं ना, अब तो फरार हो गए हैं वो भी।
हाँ जो है सो तो हम मुझे हेडमास्टर साहब जी जो है मुझे जान से मारने की भी धमकी मिल हमको दिए हैं जे तुम लोग जो आवेदन दिया हमने <clears throat> जो का मेरी पत्नी चली गई थी उसके बाद मैंने कागज़ी कार्रवाई किया।
हम्म।
जो मैडम नहीं भी आती है उसके बाद भी जो है से सर अटेंडेंस जो है से बन बना रहे हैं तो मैंने बी ओ साहब के पास तीन चार बार गया।
हम्म।
उसके बाद जो है से स्कूल पर पता किया तो मैडम नहीं आती। उसके बाद जो है से हमको कहीं से जानकारी मिला कि उनका अटेंडेंस बनता है। फिर भी जो है से हमने <clears throat> आर टी आई के सूचना के अधिकार के अंतर्गत बी ओ साहब से मांगा, जो अभी तक मुझे जवाब नहीं दिया गया।
हम्म।
उसके बाद जो है से मैं मुखिया जी को आवेदन दिया, मुखिया जी के आवेदन देने के बाद मुझे जो है सो अपने स्तर से मुखिया जी जचवाए तो जो है सो गल, गलत पाया गया।
हम्म।
उसके बाद जो है से मुखिया जी ने है उनसे <clears throat> स्पष्टीकरण मांगा गया तो स्पष्टीकरण जो है से अभी तक नहीं दिया गया।
हम्म।
उसके बाद जो है से दूसरा कार्रवाई किया जा रहा है।
हम्म।
उसके बाद मैंने डी ओ साहब समस्तीपुर के यहाँ गए, वहाँ दोनों बच्चे के देखते हुए डी ओ साहब ने फ़ोन किए बी ओ साहब को किसी क्या नौटंकी कर रहे हैं, दोनों बच्चा को तो कम से कम देखिए मैडम ड्यूटी नहीं करते, किस आधार से अटेंडेंस बन रहा है, तो मुझे पता नहीं है।
हम्म।
उसके बाद जैसे बोले क्या जो है सो घर का उनका आपसी मैटर है, इस तरह का वो स्टेटमेंट दिए।
हम्म। हम्म।
ऐसा है कि उनका भी जैसे मोबाइल ट्रेस लिया जाए, जो उससे पता चलेगा कि बी ओ साहब वहाँ क्या बोले हैं, क्या बोले हैं।
हम्म।
मैडम ड्यूटी नहीं करती है तो डी ओ साहब बोलबे किए हैं कि आप छः हज़ार का महीना ले रहे हैं। और रियली में है जैसे वो छः सात हज़ार का महीना लेके जो है से वो वो मैनेज थे और जो है से प्रधान अध्यापक तो उनके अंडर में ही थे। कोई भी विद्यालय का जो है प्रधान अध्यापक ही मालिक होते हैं, वो नहीं भी आते थे तो उनका अटेंडेंस बनता था, जो कि उनका उनके द्वारा पूरा जाली जो है साइन भी है और उनका द्वारा जैसे अब एबसेंट के जगह पर प्रेजेंट किया गया है।
हम्म। हम्म। अच्छा, जो क्या नाम है उनका प्रधानाध्यापक का?
राहुल कुमार राम।
राहुल कुमार राम जो हैं वो शादीशुदा हैं पहले से?
हाँ, वो लगभग बयालीस पैंतालीस साल का उनका उम्र है।
बयालीस साल उनकी उम्र है, शादीशुदा हैं वो।
जी। शादीशुदा हैं।
वो वो कहाँ के, आपके ही इसी प्रखंड के हैं वो?
नहीं, उधर वही स्कूल से डेढ़ किलोमीटर हट के हैं।
अच्छा, स्कूल से डेढ़ किलोमीटर हट के।
जी।
आप उनके परिवार वाले से कोई राब्ता हुआ, बातचीत हुई अब तक?
नहीं, हम नहीं किए, कला कि वो कहीं स्टेटमेंट दिए थे कोई ग्रामीण को किसी स्कूल पर आएगा तो इसको सरकारी अथी में फंसा देंगे, इसके डर के मारे जो है हमने पत्नी को भी खोजने जाते थे तो जैसे इधर उधर देख के चले आते थे।
हाँ। हम्म। हम्म।
<clears throat> उसके बाद जैसे देखे कि मेरी पत्नी तो अपना हाथ में है नहीं, और स्कूल पर जाएंगे बोलेंगे, अब जैसे हो सकता है वो हमको फंसाने की साजिश रच दे।
हम्म। हम्म।
सरकारी कार्यालय सरकारी कार्यालय होते हैं, तो हमने आज तक स्कूल पे भी नहीं गए, पता करते रहे सरिता नहीं आती है, वहाँ के ग्रामीण भी बोले मैडम नहीं आती है।
हम्म।
उसके बाद उनके घर पर हम क्या क्या कहने जाते हैं, वो तो जैसे कहीं रूम लेकर शिफ्ट है।
हम्म। हम्म। राहुल कुमार राम उनके साथ ही हैं?
नहीं, राहुल कुमार जी जो है वो घर पर ही हैं, मैडम को कहीं रूम लेकर शिफ्ट किए हुए हैं।
अच्छा, वो राहुल कुमार अपने घर पे ही हैं, स्कूल चलाते हैं वो?
हाँ हाँ हाँ, स्कूल चलाते हैं, स्कूल पे आते हैं।
अभी आ रहे हैं स्कूल पे वो?
हाँ, आ रहे हैं।
तो आपने जो एफआईआर दर्ज करवाया है, किस बिना पे एफआईआर दर्ज करवाया है?
जी। मैंने मुझे एक तारीख को जो है से जान से मार देने की धमकी मिली है।
हम्म।
उसके बाद जो है ना मैंने मैं, उनका कहना है कि जहाँ जहाँ तुम आवेदन दिया, मैंने मैडम स्कूल नहीं आ रही रही थी तो मैं बच्चे के देखते हुए किसी तरह स्कूल आया और किसी तरह हम गांव समाज के लेके जो है इसको बात को सर गलती तो की है, तो जो है इसको बात के सेटअप आउट किए करें।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद जो है से मैंने न, फिर भी नहीं आई। उसके बाद मैंने जो है से <clears throat> मुख्यमंत्री जी को, के के पाठक जी को, उच्च वरीय पदाधिकारी को जो है से अप्लीकेशन दिए। उसके बाद स्कूल पर कुछ जाँच हुआ, वही जो है जाँच का पेपर जो जहाँ जहाँ वहाँ से उठाने के लिए जो है से कह रहे थे कि जाँच का जो जो तुम जैसे आवेदन दिया उसको उठा लो, नहीं तो मैं तुम्हें ऑल फैमिली को जान से मार दूँगा। और पिस्टन के साथ आए थे, पिस्टन चमकाए थे हम पर।
शादी कब हुई थी आपकी?
मेरा शादी 2010 में हुई थी।
2010 में शादी हुई, 2023 चल रहा है, 10 साल से भी ज़्यादा हो चुका है, तेरह साल हो चुका है।
तेरह साल। जी।
तो अभी तक बीच में जो है आपको कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मेरी पत्नी का किसी से के साथ अफेयर चल रहा है, ऐसा कुछ भनक नहीं लगा था आपको?
नहीं नहीं नहीं। नहीं, ऐसा कोई भनक नहीं लगा।
ये ग- कब आपकी पत्नी घर नहीं आई, कब से?
मेरे दुर्गा पूजा से पंद्रह बीस दिन पहले से।
दुर्गा पूजा से पंद्रह दिन।
सॉरी सॉरी सम सॉरी गर्मी छुट्टी के पंद्रह बीस दिन पहले से।
अच्छा, गर्मी का छुट्टी से पंद्रह बीस दिन पहले।
जी, गर्मी छुट्टी में घर नहीं आई।
अब तक कोई बातचीत नहीं हुई उनकी आपसे?
अब मुझे सोलह तारीख को, सोलह मई को मेरे मैडम द्वारा धमकाया गया, जो तुम किया हो, तुम डी ओ के यहाँ गया हो, गल, बहुत गलत किया, हम सस्पेंड तो होबे करेंगे, मगर तुमको जो है जो देखो मैं अब क्या करता हूँ, अब तुम मेरा तमाशा देखो।
हाँ। बच्चे बच्चे के लिए भी बातचीत नहीं हुई उनकी कभी?
नहीं नहीं, मैंने उस दिन बताबो किया कि से मैं बच्चे के स्कूल पे ले जाने लाने के लिए आया हूँ, कम से कम बच्चे से बात कर लो, तो वो फ़ोन ही ऑफ कर ली।
हम्म। हम्म।
ब नहीं, मैंने मैंने उनको उनका कॉल डिटेल निकाला जाए, मैंने उनको रिक्वेस्ट किया था कि बच्चे से कम से कम सरिता बात कर लो, जो बच्चे से कुछ तो बात कर लो, तो ठीक है हम बात करेंगे।
बच्चे से भी बात नहीं किया उसने?
उसके बाद बच्चे से भी बात नहीं की।
तो आ, आपके इनके नाना नानी का इनका इनसे है कोई संपर्क?
नहीं, कोई संपर्क नहीं, हमने सब जगह ठोकर खाया, <clears throat> उनका जैसे बहन से लेकर यानी कि सब जगह रिश्ता में जैसे ठोकर खाया, कहीं कोई संपर्क नहीं मिला।
हम्म।
उसके
इनका क्या कहना है, इनके नाना नानी का? इनके
क्या उनसे अब कौन किसका है रहना, उस उन, उन उनको है, उसका जैसे पापा जी हैं ही नहीं, मम्मी है ही नहीं।
मम्मी भी नहीं है उनका?
नहीं, मम्मी इस बार है, पापा दूसर से मैरिज करके अलग घर बसा रहे हैं बाहर में, उसके उसके घर वाले कोई है नहीं, तो इसमें हम क्या कहें।
अच्छा अच्छा। अपनी ज़मीन तक बेच दिया अच्छा पढ़ाने में उनको।
हाँ, उनको पढ़ाने के लिए मैंने ज़मीन भी, भी बेचा, मैं खुद जो है से दोनों आदमी पढ़ रहे थे तो कहाँ से पढ़ते, तो उसके लिए तो कहीं कर्जा को हम लिए, उसके बाद जो है से जिसका पैसा लिए उसको तो देना ही है, तो ज़मीन बेच के मैं उनको पैसा दिया।
हम्म। हम्म। तो अगर आप वो कहीं से मान लिया जाए कि अगर बाद में क्षमा मांगती है, माफ़ी मांगती है, तो क्या आप उनको स्वीकार करेंगे?
हाँ, स्वीकार करेंगे, दोनों बच्चा के देखते हुए उनको वेलकम है। अगर मेरा न्यूज़ देख रहे हैं तो वो वेलकम है, वो आ जाए, उनके लिए ट्वेंटी फोर आवर जो है से दरवाज़ा खुला हुआ है।
ज़्यादा कुछ तो नहीं कहूँगा, वक्त की किल्लत है, इसलिए सरिता जी मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी दया है, शर्म है, तो ना अपने पति के लिए, ना कम से कम अपने दो बच्चे के लिए ज़रूर आ जाइए। और इनका इतना बड़ा दिल है कि ये अभी भी कह रहे हैं कि अगर आप आ जाती हैं तो आपका दिल खोल कर इस घर में फिर से स्वागत है। सरिता जी अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपसे यही करूँगा, विनती करता हूँ कि अगर आप आना चाहिए, अगर आप आना चाहती हैं तो आ जाइए। अपने बच्चों का मुंह देख लीजिए, आपके बगैर बच्चे कैसे रहेंगे आप सोचिए। एक माँ वो होती है जो माँ अपने बच्चे के लिए न जाने कौन सी कैसी कैसी मुसीबतों का सामना करती हैं, लेकिन आप कैसी महिला हैं कि आपने अपने प्रेमी के लिए, अपने प्यार के लिए अपने पति को छोड़ दिया और शर्म आनी चाहिए आपको कि आपने मासूम बच्चों को भी छोड़ दिया। आपके दो मासूम बच्चे हैं, कम से कम आपको उन पर दया आनी चाहिए। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आप अभी भी चंदन जी का दिल खुला हुआ है, चंदन जी का दरवाज़ा खुला हुआ है आपके लिए, आप आ जाइए। अगर आप नहीं आती हैं तो याद रखिए, आपने समाज के, आपने जो भी लोग रहते हैं समाज में, जो लोग अपनी पत्नी को पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, मुसीबतों का सामना करके, आप उन लोगों के लिए भी कहीं ना कहीं एक पत्थर बन चुके हैं, रास्ते का रोड़ा बन चुके हैं। अब कोई पति अपनी पत्नी पे कैसे विश्वास करेगा जब आप जैसी पत्नियां एक मंजिल हासिल करने के बाद अपने बच्चों तक को ठुकरा देती हैं, अपने पति को ठुकरा कर किसी तीसरे मर्द के साथ रहने लगती हैं, उनके साथ भाग जाती हैं। अगर आप ये वीडियो देख रही हैं तो अभी भी चंदन जी का दरवाज़ा खुला है, आप आ जाइए, इस घर में आपका स्वागत है। आप अपने बच्चे के लिए आ जाइए, आप अपने पति के लिए आ जाइए, आप अपने परिवार के लिए आ जाइए, आप अपने गांव समाज की इज्जत के लिए आ जाए, जिस इज्जत को आपने तार तार कर दिया है, जिस इज्जत को आपने मिट्टी में मिला दिया है। आज भी चंदन जी आपको स्वीकार करने के लिए तैयार हैं। बस इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया।